की थी कि तर्की की वैसे तो इंडिया के साथ ट्रेड है ही है लेकिन जब तर्की को कुछ खास्त दोर पर एकॉनमी उनकी बहुट डाउन जा रही थी और कुछ मुश्किल हालात थे तो उस वक्त तुर्की ने ये कोशिश की थी कि उनका जो ट्रेड लेवल है वो इंडिया से बढ़ जाए और उनकी ट्रेड ज्यादा हो ताकि उनकी जो एकॉनमी है वो थोड़ी सी संभल जाए तो ये बात याद रखिएगा कि तुर्की भी वो मुल्क है कि जिसकी तिजारत भारत से बड़े पैमाने पर होती है कि फिकर नहीं है अच्छा यहां पे कुछ हिंदुस् फाइब पे ग्रो कर रहा है और हिंदुस्तान सेंट पॉइंट टू पर यहने अल्मोस्ट डबल उसके कर रहा है अब मुकाब जैहन दोस्तों दोस्तों भारत सरकार ने टर्की के खिलाब एक बहुती बड़ा कदम उठा दिया है और अब टर्की पाकिस्तान को कभी भी सपो जरूरी समझा अब आप यह देखें कि साइप्रस की अगर हम थोड़ी सी बात कर लें तो यह याद रखिएगा कि आटमन एमपायर में साइप्रस आटमन एमपायर का हिस्सा था और उसके बाद फिर यह हुआ कि वर्ल वार बार वन के बाद के जो साइप्रस है उसमें अब अब हाली में भारत के बिदेश मंतरी साइप्रस पहुंचे और साइप्रस बही देश है जिस पर टर्की अपना अधिकार बताता है यहां पर दो कम्यूनेटी के लोग रहते हैं जेन मैंसे एक मुसलिम है और दूसरे क्रेशियन और इसी चीज़ का फाइदा उठाते हुए टर्की ने धर्म के नाम पर साइप्रस के दो हिस्से कर दिये जिसमें मुसलिमों के साइड को टर्की नौर्दन साइप्रस के नाम से बताने लगा और उस पर अपना अधिकार जमा लिया क्योंकि साइप्रस एब बहुत ही जोटा सा देश है इसलिए वो तर्की के खिलाब कुछ भी नहीं कर पाया तर्की ने नॉर्धन साइप्रस में अपनी एक सरकार बना रखी है और वो ही सरकार पूरे नॉर्धन साइप्रस को कंट्रोल करती है और इसी नॉर्धन साइप्रस की बज़े से दीरे दीरे तर्की पूरे साइप्रस पर अपना कबजा करना चाहता है करेंगे अब आप ये याद रखिए प्रेजिडंट तये बर्दवान ने ये जो एक न्यूट्रल वे में ये वला इशू उठाने की कोशिश की उसकी वज़ा क्या है उसकी वज़ा ही है कि अगर वो सकतल फाज इस्तमाल करते हैं तो कुछ अरसा पहले ही खबर थी और हमने उस की थी कि उनका जो ट्रेड लेवल है वो इंडिया से बढ़ जाए और उनकी ट्रेड ज्यादा हो ताकि उनकी जो एकॉनमी है वो थोड़ी सी संभल जाए तो ये बात याद रखिएगा कि तुर्की भी वो मुल्क है कि जिसकी तिजारत भारत से बड़े पैमाने पर होती है और उसके भी उस तरफ इंटरस्ट हैं लेकिन क्योंके तये बुर्दवान जो है वो मुस्लिम उम्मा के लीडर बनते हैं और वो अपने आपको इसमें आगे-आगे रखना जाते हैं आपको पता है कुछर सा पहले तक तो इसके पर बड़ी लडाईयां भी चलती थी ना कि क नाम पर भारत के दो बटवारे कर दिये और भारत और पाकिस्तान का विभाजन हो गया वैसा साइपरस के साथ बिलको भी नहीं होना चाहिए इसलिए भारत सरकार ने साइप्रस के साथ एक defense agreement साइन कर लिया है जिसके तहद भारत सरकार साइप्रस को अपनी आर्मी नेवी एर पोस की सारी एकसेस देगी और भूत ही ज़्यादा advance हत्यार देगी जिसका उप्योग करके साइप्रस नाकेबल अपनी जगा बचा पाएगा बलकि Northern Cyprus को भी टर्की से छोड़ा पाएगा भारत ना के बल साइप्रस बलकि ग्रीस के साथ भी कुछ ऐसा ही एग्रिमेंट करने वाला है जिससे भारत टर्की को चारों तरफ से घेर लेगा साइप्रस आर्मी और इंडियन आर्मी मिलकर Northern Cyprus के rock के बार पर युद्द ब्यास करने वाले हैं साथी साथ ही भारत भारत ग्रीस के साथ भी कोछ ऐसा ही करेगा जिसमेंंडियन आर्मी और ग्रीस आर्मी मिलकर टर्की के बार्डर पर युद्द ब्यास करेंगी काई और पिर हम वहाँ जाके उसको जाना हूं है थैसर बात यह कि इतहीं हिते हम आगे चाह Aquí जाएंगे यह इत्स आगे कही निकलेंगे जाना हम कभी सूचंगी कि हमारा घ्रोफ rate three point five क्यों है हम कभी सोचेंगे कि हिंदुस्तान का seven point two क्यों है और अगले साल में याने next year में eight पे क्यों जाएगा या कैसे जा रहा है नहीं हमें इसकी फिकर नहीं है अच्छा यहां पे कुछ हिंदुस्तान के दोस्त कहते हैं कि हम उस चीसे अब आगे निकल गए यानि पाकिस्तान के साथ जो हमारा था किसी जमाने में अब उससे हम आगे निकल गए अब हमारा टार्गिट चाइना है चाइना इस सब्सक्राइब पर ग्रो कर रहा है और हिंदुस्तान सेवन पॉइंट टू पर यहने अल्मोस डबल उसके कर रहा है अब मकाबला उनका जो है उन्होंने अपना स्टेंडर्ड अप कर लिया हमने अपना स्टेंडर्ड मजीद गिरा दिया हमारा मकाबला किसके साथ है हमारा मकाबला सरलंका के साथ है हमारा मकाबला एराक के साथ हैं, हमारा मकाबला सीरिया के साथ हैं, हम यह और तरह से चल रही है, हम वही अपनी 70s, 80s, 90s की पॉलिसी को ले के चल रहे हैं, अब दुनिया उस तरह नहीं है, शायद वो पॉलिसी पहले सेकसिस्फुल थी, बट नॉट राइट नॉट इन 2022, 2022 में दुनिया और तरह से सोचती है, शायद आज से 30 साल पहले दुनिया हमारे बारे में और तरह से सोचती थी, आज 2022 में दुनिया हमारे बारे में और तरह से सोचती है, वो कहती है, हम आपको सारा कुछ करते रहे हम जो कहते थे, वो कर लेते थे, हमें एप 16 चाहिए, वो हमें 16 दे रहे थे हमें मिजाल चाहिए हमें वो मिजाल दे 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 थे हमें डॉलर्स चाहिए हमें वो डॉलर्स दे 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 थे हमें लिकॉप्टर्स चाहिए हमें लिकॉप्टर्स दे रहे थे हमें जो चाहिए होता वोई वाली बात है कि मतलब अनो का लाडला केले को मांगे चांद तो हम जब भी मांगते ते तो वो बिचारे चांद मी दे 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 ते थे केले के लिया लेकिन अब वो कहते हैं बस बेटा आप बड़े हो गये हो लेकिन बड़े सिरफ एच के हговाले से होए हो बागी कोई बड़ाई आपने नहीं की और अब इस agreement का टर्की पर एक बहुत ही बड़ा effect पढ़ने पाला है जो टर्की बात बात पर पाकिस्तान को UN में support करता रहता था कश्मीर का मुद्धा उठाता रहता था अब वो कभी भी कश्मीर का मुद्धा नहीं उठाएगा और उठाने से पहले हजार बात सोचेगा हाला कि भारा सरकार की इस defense deal पर आपका क्या कहना है आप मुझे नीचे कॉमेंट वें जरूर बताईए